आम आदमी पाटी के गोवा के मुख्य मंत्री के उमिद्वार और राज्य सिविल सेवा के पूर्व अधिकारी एल्विस गोम्स को बीजेपी शाशित गोवा सरकार की एंटी करप्शन ब्रांच ने पांच साल पुराने एक मामले में नोटीस भेज कर पूछताज के लिए गोवा के जो विधान सभा के चुना होने वाले हैं उसके मद्दे नजर मुख्य मंत्री पत्के उमिद्वार के तौद पर वहां के जो आमादी पार्टी के स्टेट कन्वीनर है एल्विस गोम्स उनको मुख्य मंत्री पत्का उमिद्वार खोशित किया था और उसके अगले ही दिन वहाँ के एंटी करॉप्शन ब्योरों ने उनको सम्मन भेज कर आज यानि 26 तारीक के लिए तलब कर दिया सोमवर को एक प्रेस कॉंफरेंस में आम आदनी पार्टी ने एक वीडियो जारी किया जिसमें कतित तौर पर यह दिखाया गया है कि खुद गोवा के मुख्यमंत्री लक्षमी कांथ पार्सेकर भी मानते हैं कि एल्विस गोम्स एक इमानदार अफसर रहे है जैसे ही उन्होंने वियारस के लिए अप्लाई किया तो जून के महिने में उनके खलाफ एक FIR दर्च करवा दिए किस मामले में हुई? वो 2011 का कोई मामला है पांच साल तक BJP को कोई होश नहीं आया 19 दिसंबर को आम आदमी पाटी ने गोवा में एल्विस गोम्स को अपना मुख्यमंत्री उम्मिद्वार घोशित किया था सोमवार को एल्विस गोम्स को अंटी करप्शन ब्रांच ने पूछताज के लिए बुलाया था आम आदमी पाटी ने कहा है कि जैसे दिल्ली में BJP का हाल हुआ था वैसे ही गोवा में भी होगा गवर्निंस नाव के लिए पंकच कुमार